हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप टाइटल देख के समझ ही चुके हैं कि आज पूरे देश में जब भी कोई सरकारी भर्ती परीक्षा होती है, चाहे वो छोटी से छोटी परीक्षा या बड़ी से बड़ी परीक्षा हो, चाहे वो बड़े अधिकारियों के लिए हो या किसी भी प्रकार की, हर भर्ती परीक्षा में नकलचियों का बोलबाला है। अलग अलग तरीकों से नकल और बेईमानी करके कुछ लोग उन बच्चों का हक छीन लेते हैं, उन बच्चों का हक खा जाते हैं। वो बच्चे जो दिन रात एक करके, जिनके पास संसाधन नहीं है, जैसे तैसे करके सपने संजोए हुए हैं कि हम अपना भविष्य बदलेंगे, हम गरीबी के गर्त से बाहर निकलेंगे, हम अपने पेरेंट्स के सपने को साकार करेंगे, हम अपनी आने वाली पुश्तें सुधारेंगे, उन बच्चों का हक कोई ना कोई बेईमान खा जा रहा है। पूरे देश में ये खबरें हर जगह से आती है, तो कोई राज्य विशेष इससे अछूता नहीं है। और बात जब राजस्थान की आती है तो राजस्थान में शायद ही ऐसी कोई भर्ती परीक्षा होती है, चाहे वो कांस्टेबल की हो, चाहे वो एसआई की हो, चाहे वो RAS की हो, चाहे वो कोई भी भर्ती परीक्षा हो, रीट हो, कुछ भी, ऐसी शायद ही कोई परीक्षा है जिसमें नकल की खबरें सामने नहीं आती। और छोटी मोटी नकल हो जाना एक बात होती है, वो भी जस्टिफाइड नहीं है, लेकिन बड़े स्तर पे जहां से पेपर बनते हैं, जो पेपर सही से कंडक्ट कराने के लिए जिम्मेदार हैं, उन्हीं लोगों का नकल में शामिल हो जाना ये बड़ी चिंता की बात है। एसआई भर्ती परीक्षा जिसको लेके आप जानते हैं कि 2021 से बहुत सारे बच्चे परेशान हैं, अब वो भर्ती कैंसिल होगी या नहीं होगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि अगर मेरा ओपिनियन पूछा जाए कि मैं भर्ती कैंसिल होने के पक्ष में हूं या नहीं हूं, तो देखिए जिस स्तर पे नकल हुई है उसके हिसाब से इस भर्ती का कैंसिल हो जाना बनता है। लेकिन ये कैंसिलेशन आज नहीं, ये कैंसिलेशन तभी कर देना था जब पहली बार खबरें आई। सरकार ने अनावश्यक इस भर्ती में कैंसिलेशन की जो एक्शन है उसमें डिले किया और डिले करके कहीं ना कहीं इसको ऐसा उलझा दिया कि अब ये मामला बुरी तरह से उलझ गया है। जब मैं ये कहता हूं कि ये भर्ती कैंसिल हो जानी चाहिए, क्यों? क्योंकि वो बच्चे जिनका हक कोई बेईमान खा के वहां लिस्ट के अंदर जाके बैठा है, ट्रेनिंग कर रहा है, उन बच्चों को न्याय मिलना चाहिए। उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने पढ़ाई की है, उनका हक मिलना चाहिए। लेकिन वहीं पे उन बच्चों के साथ भी मेरी संवेदना पूरी तरह से जुड़ी हुई है जिन्होंने पूरी शिद्दत से रात दिन एक करके और परीक्षा पास की है। तो मुद्दा ये है कि ये भर्ती अब अन्याय का कारण बन चुकी है। अगर ये भर्ती कैंसिल नहीं होती तो उन लाखों बच्चों के साथ अन्याय होगा जिन बच्चों ने मेहनत से परीक्षा दी और बेईमान पैसे दे के नकल करके उनका हक खा के ट्रेनिंग कर रहे हैं। और जब ये दारोगा बन के, ये एसआई बन के फील्ड में जाएंगे तो आप समझ सकते हैं कि जो शुरुआत ही 20-25 लाख के पेपर खरीद के करप्शन से जो शुरू हुए वो आगे जनता की क्या सेवा करेंगे। दूसरी तरफ उन बच्चों का क्या जिनका इस नकलचियों से कोई लेना देना नहीं है, जिन्होंने ईमानदारी से परीक्षा पास की। लेकिन अब ये भर्ती इतना बदनुमा दाग हो चुकी है सरकार के आंचल पे कि ये अलग कर देना कि कौन साफ था कौन नहीं, ये बड़ा आ, मुश्किल हो गया है। और आप माने या ना माने, आने वाले समय में अगर ये भर्ती कैंसिल नहीं होती या वो बच्चे जो नकलची नहीं है, जिनके ऊपर नकल के अभी आरोप नहीं लगे, अगर वो बच्चे नौकरी कर भी लेते हैं तो इतिहास में हमेशा इस भर्ती को एक बदनुमा दाग की तरह देखा जाएगा। अगर वो बच्चा कभी अपनी फील्ड में कोई गलती कर देता है तो यही बोलेंगे ये तो 21 की भर्ती वाले हैं।
तो बड़ा असमंजस है। मैंने आज के 10-15 दिन पहले एक वीडियो बना के कहा था कि सरकार के गले की हड्डी बन गई है, ये गले की फांस बन गई है, क्योंकि गवर्नमेंट को अब ये समझ नहीं आ रहा कि करें क्या। अगर भर्ती कैंसिल नहीं करते तो उन बच्चों के साथ अन्याय भी हो रहा है और बच्चे आंदोलन कर रहे हैं, उनकी बात सुननी चाहिए कि हाँ बिल्कुल इस भर्ती को कैंसिल होना चाहिए क्योंकि नकल हुई है, बड़े लेवल पे हुई है, जिस पे हाथ डाल रहे हैं वही नकल में शामिल है। और कहाँ आरपीएससी के लोगों से लेके निम्न स्तर के लोग सब नकल में शामिल हैं, नकलची गैंग रोज नए आ रहे हैं, डमी कैंडिडेट बैठे हैं, इंटरव्यू तक में डमी कैंडिडेट आ गए, पता नहीं क्या क्या नित नए खुलासे हो रहे हैं। दूसरी तरफ दिक्कत यहाँ भी आ रही है सरकार को कि कुछ बच्चों को सरकार ने ट्रेनिंग दे दी, अब ट्रेनिंग के अंदर उनको सैलरी मिल रही है, वो ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग पूरी होने वाली है। जब मैंने ये बात बोली तो कुछ एक बच्चे ऐसे होते हैं, और देखो मैं उन बच्चों के साथ भी मेरी भावनाएं जुड़ी हुई हैं क्योंकि मैं समझता हूँ कि कुछ बच्चे मन से चाहते हैं भर्ती कैंसिल हो। जब मैं कहता हूँ कि भर्ती कैंसिल होने में भी अड़चन है तो उन बच्चों को लगता है यार ये तो हमारी बात नहीं कर रहा, नाराज़ हो जाते हैं। नाराज़ नहीं बच्चे, तथ्यात्मक बातों को सोचो और जो फैक्ट है उन पर विचार करो। आप चाहते हैं भर्ती कैंसिल हो और मैं कहता हूँ कि इतनी बदनुमा होगी तो हो जानी चाहिए। कुछ बच्चे चाहते हैं कि नहीं हमारे साथ न्याय हो, हमने तो नकल नहीं की, तो मैं ये भी चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं सरकार उनके लिए भी कुछ न्याय करे। तो मैं एक तरफ कहीं बायस नहीं हूँ क्योंकि इस भर्ती में मेरा कोई ऐसा पर्सनल हित नहीं जुड़ा हुआ, लेकिन फैक्चुअल बात करना, बच्चों को लीगली गाइड करना मेरा काम है। तो कुछ बच्चों ने कहा कि प्रोबेशन के रूल के बारे में गुरुजी को नहीं पता। तो देखिए मैं मेरे बारे में आपको अभी ज़्यादा बताना नहीं चाहता कि मैं क्या हूँ क्या नहीं हूँ, मेरे स्टूडेंट जानते हैं, लेकिन हम इन मामलों को लीगली देखते हैं। हम लोगों ने 10-10, 12-12 साल नौकरियों को दिए हैं, सरकारी जॉब करके आए हैं, मंत्रालय स्तर पे नौकरियां की हैं और लीगल बैकग्राउंड से हैं, तो ये सारी बातें शायद हम आपसे दो, दो शब्द बेहतर जानते होंगे। प्रोबेशन के अंदर भी किसी को जब हटाया जाता है तो उस व्यक्ति की खुद की परफॉर्मेंस खराब होने की वजह से हटाया जाता है, और उसमें भी पहले प्रोबेशन आगे बढ़ाते हैं, प्रोबेशन आगे बढ़ाने के बाद एक लिखित कारण देके हटाया जाता है। और अगर किसी व्यक्ति की परफॉर्मेंस में कमी नहीं है तो प्रोबेशन में ऐसे नहीं भगा सकते उसको। प्रोबेशन का मतलब ये नहीं होता है कि जा कल से मत आना, प्राइवेट नौकरी नहीं है ये। तो सरकार ने जहाँ एक तरफ सैलरी दी है, ट्रेनिंग दी है, उनको कैसे निकाल देंगे? फिर हम ये कहते हैं, मैं ये कहता हूँ कि देखो पॉलिटिकल विल होनी चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए, अगर सरकार चाहे तो कुछ भी कर सकती है। फिर देखो अड़चने हर चीज़ में आती हैं, दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं है जिसका विरोध नहीं होगा, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसमें अड़चन नहीं आएगी, अड़चने आएंगी, लेकिन सरकार चाहे तो एक्शन ले सकती है। अगर सरकार ने एक्शन लिया तो यहाँ पे कुछ लीगल चीज़ें सरकार को झेलनी पड़ेंगी, क्योंकि वो बच्चे जो बेदाग हैं वो आंदोलन पे बैठेंगे। लेकिन दूसरी तरफ यह कि कैंसिल नहीं करते हैं तो सरकार ये क्लियर कभी कर ही नहीं सकती कि हमने नकलचियों का साथ नहीं दिया। तो अब ये सरकार के पाले में है। मुझे यूँ लगता है कि जब न्याय अन्याय की बात आए तो सरकार को एक बीच का रास्ता अपनाना चाहिए, भर्ती रद्द होनी चाहिए, और भर्ती रद्द होने के बाद वो बच्चे जिन बच्चों ने परीक्षा दी है, पास हुए हैं, ट्रेनिंग कर रहे हैं और उन पे कोई दाग नहीं है, उनके लिए इसमें कुछ विशेष छूट आने वाली भर्ती में या कुछ विशेष प्रावधान उनके लिए कर देना चाहिए, उनको प्राथमिकता दे देनी चाहिए। ऐसा करके सरकार को कुछ करना है। अब ये सरकार पे डिपेंड करता है कि सरकार तुष्टिकरण की नीति अपनाती है या अपना दामन बचाने की नीति अपनाती है, या फिर जो एक बात होती है कि भाई चीज़ों को लिंगर ऑन करके गोल गोल करके जनता पे डाल देना, तुम जानो तुम्हारा काम जाने, ऐसी नीति सरकार अपनाती है। लेकिन न्याय करना है तो सरकार को एक बीच का रास्ता लेना ही पड़ेगा। लेकिन यहीं पे रोक के ये बात मैं ज़रूर कहूँगा, अब सभी स्टूडेंट्स इस बात पे गौर करें, मेरी बात ध्यान से सुनिए। एसआई की वैकेंसी तो जो है वो सामने है। आप जानते हैं कि EO/RO भर्ती में भी नकल प्रचंड तरह से हुई है, भयंकर तरीके से नकल हुई है और EO/RO की भर्ती नकल से अछूती नहीं है और उसको लेके अभी तक रिजल्ट जाहिर रिजल्ट नहीं निकाला गया, डिक्लेयर नहीं किया गया। बीच में पुलिस की तरफ से ये आई है कि हाँ EO/RO भर्ती में हमें प्राथमिक जांच में ही नकल के और बेईमानी के, धांधली के संकेत मिले। इस भर्ती को भी सरकार कैंसिल करे या ना करे इस पर विचार किया जा रहा है। इस भर्ती में अगर सरकार इस समय कैंसिलेशन का निर्णय लेती है तो वहाँ पे लीगल अड़चने, कानूनी अड़चने कुछ नहीं है, क्योंकि अगर नकल के प्रूफ सरकार के पास है तो कैंसिल कर देनी चाहिए। लेकिन सही से जांच हो और अगर सरकार इस भर्ती को रद्द करती है, एसआई हो या ईओ हो, तो अपना लीगल पक्ष पहले मजबूत करे। अभी तक की हिस्ट्री ये रही है कि सरकारें किसी को गिरफ्तार कर लेती हैं, किसी पे एक्शन कर लेती हैं, लेकिन बाद में प्रूव नहीं कर पाती। और याद रखना, एसआई भर्ती में जिनको नकल के मामले में पकड़ा है वो 100% दोषी हैं, मान लेते हैं दोषी ही हैं वो, लेकिन उसके बावजूद भी न्यायालय के अंदर सबूत चलते हैं और कोर्ट में उनको प्रूव करना पड़ेगा कि ये दोषी हैं। अगर सरकार ने अपना फील्ड वर्क ठीक से नहीं किया, होमवर्क ठीक से नहीं किया, तो बड़ी अड़चनें आने वाली हैं। तो हम सभी मिलकर ये उम्मीद करते हैं कि सरकार सभी बच्चों के साथ न्याय करेगी, नकलचियों को उनके अंजाम तक पहुंचाएगी और इसके साथ साथ जो ईमानदार बच्चे हैं उनके अंदर फिर से एक जोश जगाएगी कि हमें सरकारी भर्तियों की तैयारी करनी चाहिए, हमारे साथ अन्याय नहीं होगा। क्योंकि आज के दिन कुल मिला के माहौल ऐसा बन गया है कि सभी बच्चों को लगने लगा है कि गवर्नमेंट भर्ती की तैयारी करने में कोई बेनिफिट अब रहा नहीं है, क्योंकि 100% सिलेक्शन नकलचियों के ही हो रहे हैं। आपके, मेरे ऑनेस्ट बच्चों के, मेहनती बच्चों के, उनके भविष्य पे खतरा मंडरा रहा है। तो आज के दिन हम उम्मीद करते हैं कि सरकार एक सकारात्मक निर्णय लेगी और उस सकारात्मक निर्णय से सभी के साथ न्याय होगा। मेरे पास इस संबंध में जैसे ही कोई नई जानकारी आएगी या मुझे लगेगा कि उस जानकारी में मैं कुछ वैल्यू एडिशन कर सकता हूं या स्टूडेंट्स को गाइड कर सकता हूं, तो डेफिनेटली मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए thanks a lot.